नमस्कार दोस्तों इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि आप सेंसेक्स को किस तरीके से बाई कर सकते हैं। इस वीडियो को बनाने का मुझे आइडिया तब आया जब मैं एक कोर्स कर रहा था और वहाँ पर बहुत सारे लोगों का यह सवाल था कि हम सेंसेक्स को किस तरीके से बाई कर सकते हैं। तो मुझे लगा कि इस पर एक वीडियो बना देते हैं जिससे काफी लोगों की हेल्प हो जाएगी। तो वीडियो में आगे पढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बारा है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा। आप वीडियो पसंद आप इसको लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो कैसे इसको प्रैक्टिकली करके हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपने जो जुरूथा काइट का मोबाइल एप है। इसमें ले चलता हूँ। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया और यहाँ पर हम सर्च करते हैं। क्या सर्च करते हैं। तो जैसे ही आप यह सर्च करेंगे तो यहाँ पर दो आप्शन आपको दिख जाएंगे। एक NSC का और एक BSC का। इसमें से किसी को भी आप यहाँ से एड कर सकते हैं। तो हम उपर NSC वाले को चलिए एड कर लेते हैं। तो ऐसे आपको टैप कर देना है और यहाँ उपर से बैक आ जाना है। तो यह हमारे वाच लिस्ट में आ गया है। तो इसको जब भी आप बाई करेंगे तो जिस तरीके से आप नॉर्मल स्टॉक्स को खरीदते और बेचते हैं। तो इसको भी आप खरीद और बेच सकते हैं। जिस तरीके से आप स्टॉक्स को खरीदते हैं। और यह जो है यह बेसिकली ETF है। तो इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको और बता देता हूं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे। यहां कहीं पर टैप करेंगे। चलिए यहां पर टैप कर दिया। थोड़ा सा नीचे आते हैं और यह चले आते हैं थोड़ा सा Fundamentals पर यहां पर हम कर देते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद में बैसिकली जो ETF में हम लोग देखते हैं। यहां पर आप देख रहा होंगे HDFC Census ETF लिखा हुआ है। तो यहां पर आपको देखना होता है Expense Ratio इस case में 0.05% है और दूसरा आपको देखना होता है Tracking Error यहां पर है 0.08% साथ में आप अगर देखना चाहें तो इसका Volume भी देख सकते हैं तो जो इसका जो आपको Volume यहां पर दिख रहा होगा 2782 का Volume है तो इस तरीके से आप ETF के द्वारा Sensex को Buy कर सकते हैं तो पहला तरीका तो आपको समझ में आ गया होगा अब जो हम दूसरे तरीके की बात कर रहे थे कि जिस तरीके से आप Mutual Fund Buy करते हैं उस तरीके से भी आप Sensex को Buy कर सकते हैं तो उसके लिए चले आते हैं हम Discover में इस पे क्लिक करते हैं और यहां पर जो Search का Option है यहां पर उस Fund का Name हम डालने का प्रयास करते हैं तो क्या डालेंगे HDFC SENSEX तो जैसी हमने इसको डाला है तो एक Option यहां पर देखिए आया है क्या आया है HDFC Index S&P BSC Sensex Fund ठीक है और इसका यहां पर AUM देख रहा होगा आपको 5288.88 करोड का अभी यहां कहीं पर हम करते हैं क्लिक चलिए यहां पर में क्लिक कर दिया तो क्लिक करने के बाद में इसकी जो current NAV है यह आज की तारिक में अपडेट साथ हो गई होगी तो 605 रुपे की आपको दिख रही है यहां पर CAGR return जो है 3 years का 20.1% दिख रहा है minimum investment यहां पर 100 रुपीस का है exit load यहां पर 0.25% का है साथ में यहां पर जो expense ratio है यह है 0.2% का इसको आप किस तरीके से buy कर सकते हैं यह जो buy वाला option दिख रहा है इस पर जब आप click करेंगे तो आप लमसम buy कर लेंगे और जब इस पर click करेंगे तो आप इस fund में SIP कर सकते हैं तो इस तरीके से भी आप sensex को buy कर सकते हैं दरसल यह जो sensex है यह 30 stocks का basket है यहां पर आप particular एक stock नहीं खरीद रहे होते हैं आप एक साथ 30 stock खरीद रहे होते हैं भले ही आप इसमें 100 रुप्या डालें तो यह जो आपका 100 रुप्या है वो stocks के उस index में वेटेज के हिसाब से distribute हो जाता है तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से sensex को खरीद और वेच सकते हैं तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि sensex को आप किस तरीके से खरीद सकते हैं और same process है अगर आप nifty खरीदना चाहते हैं तो same process है nifty के लिए भी हो सकता है कि वहाँ पे आपको अलग-अलग जो AMCs हैं उनके funds दिख जाएं इस case में जैसे कि आपको UTI का मिल सकता है आपको SBI का मिल सकता है आपको ICICI का मिल सकता है और ETF में भी आपको थोड़ा सा search करना कोई भी जो AMC है वो भी आपको उस उफदा provide कर रहे हैं तो उस हिसाब से आप अपना निर्णा कर सकते हैं कि किस company का आप sensex करीदें या किस company का आप nifty करीदें हाला कि इसमें कुछ खास असर नहीं पढ़ने वाला है सभी का जो allocation है सभी का जो काम है same ही रहता है तो उमीद क पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर आप में सो कोई भी जुरू था या ने ब्रोकर के साथ में अपना डीमा डॉर ट्रेडिंग अपन करवाने के इच्छुक हो तो डिस्क्रिशन में आपको लिंक मिल जाएगा उस लिंक पर क्लिक करके आप डारेट एकाउंट उपनिंग पेज पर पहुच जाएंगे तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नई जानकारिक साथ तब तक के लिए नमस्कार